रही है कि भारतीय जनता पार्टी के कुछ ऐसे नेता हैं जिनके साथ नीतीश कुमार की नहीं पट रही है।
नहीं पर
इन सभी लोगों को, जो सात विधायक, दो हैं कांग्रेस के और पांच हैं, सबसे पहला तो फैसला इन पर होगा।
हम्म पांच राजद के। हम्म
और अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी विधानमंडल का सत्र शुरू होता है तो हंगामे की भेंट चढ़ जाता है।
हम्म हम्म
जो वर्तमान परिस्थिति बनी है जिसमें तेजस्वी यादव भी कह रहे हैं कि भाई हमारे जो लोग हैं, हमारे विधायक हैं, अपने अपने क्षेत्रों में बेहतर काम नहीं किए, जिसके कारण हमें लोकसभा में हार का सामना करना पड़ा।
हम्म हाँ, थोड़ा सा।
तो बाजार उपलब्ध है कि भारतीय जनता पार्टी बाजार उपलब्ध है, राष्ट्रीय जनता दल और छोटे छोटे और दल हैं।
हम्म जो दल है, हाँ।
तो तेजस्वी यादव ने उन बाजार में अपनी सेंधमारी शुरू कर दी है।
हम्म
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, bharatlive देख रहे हैं आप। बाईस तारीख से सत्र की शुरुआत होने वाली है और इस सत्र की शुरुआत में एक हफ्ते में क्या कुछ हो जाएगा, क्या कुछ bihar में भूचाल आ जाएगा, ये देखने वाली बात रहेगी। वहीं ये एक हफ्ते में ऐसा दावा चल रहा है कि तेजस्वी यादव सीएम नीतीश की कुर्सी छीन लेंगे। वहीं ये भी बात हो रही है कि सीएम नीतीश के जितने भी विधायक हैं उन्हें तोड़ने की कोशिश की जा रही है, बयानबाजी का भी सिलसिला जारी है। तो कैसे तोड़ेंगे, क्या कुछ मामला है, इस पर सीधी बातचीत हम बाबा से करेंगे। तो आज का हमारा मुद्दा मैं बता दूं, राजद और कांग्रेस के सातों बागी विधायक मारेंगे पलटी, तेजस्वी छीन लेंगे नीतीश से कुर्सी। क्या कैसे देख रहे हैं बाबा, इसके पीछे का कारण?
देखो खुशी, ये हम कह नहीं रहे हैं, ये चर्चा पिछले कई दिनों से शुरू हो गई है।
हम्म जी।
और इस चर्चा के शुरू होने के पीछे का कारण है कि जब राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस ने अपने जो विधायक उनके बागी हुए हैं, जो उनसे अलग हुए हैं, उनको लेकर के जब विधानसभा अध्यक्ष से, हमने इस पर खबर भी किया था, विधानसभा अध्यक्ष से आग्रह किया कि उनकी सदस्यता समाप्त की जाए, उसके लिए कार्रवाई की जाए, तो अब तक कार्रवाई उस पर नहीं हो पाई है।
हम्म अच्छा,
तो कहीं ना कहीं ये जो सारी प्रक्रिया है वो अभी तक फाइनलाइज नहीं होने के कारण कई तरह की चर्चाएं शुरू हो गई। इस बीच में एक खबर आपने देखी होगी, बहुत तेज़ी से फैल रही थी कि जो राष्ट्रीय जनता दल के बागी पांच विधायक हैं वो जाकर के मिले हैं, उनमें से अधिकांश लोग जाकर के मिले हैं लालू प्रसाद से, और लालू प्रसाद से मिल करके उन्होंने क्या बात किया ये तो हम नहीं जानते हैं, लेकिन ये चर्चा होने लगी कि ये वापसी करेंगे।
शुरू हो गई। हम्म हम्म
तो इनके वापसी करने के बाद जो संख्या बल है, जो एक सौ बाईस का आंकड़ा है, हालांकि उस पर कोई असर नहीं पड़ रहा है, लेकिन ये एक परसेप्शन बनेगा कि राष्ट्रीय जनता दल के जो भागे हुए विधायक थे उनको वहां प्रश्रय नहीं मिला तो ये वापस आएंगे।
नहीं पड़ा,
लेकिन इन सब के बावजूद जो आंकड़ों का गणित है, उस गणित को लेकर के एक बार फिर से तेजस्वी यादव अटैक कर सकते हैं।
अटैक कर सकते हैं। हम्म
इसके पीछे कारण है, इसके पीछे कारण है कि जो वर्तमान लोकसभा चुनाव अभी जो समाप्त हुआ, जिसकी
हम्म
सरकार भी बन गई केंद्र में, उसके बाद कई विधायक और कई ऐसे नेता हैं जिन पर इस बात को लेकर के संशय या आरोप लगाया जा रहा है कि उन्होंने जिस तरह से चाहिए था उस तरह से पार्टी को या चुनाव में सपोर्ट नहीं किया अपने उम्मीदवार को।
हम्म नहीं किया। हम्म हम्म
इसको लेकर के दोनों खेमे में बात चल रही है।
चल रही है।
दूसरी तरफ आपने ये भी सुना होगा कि नीतीश कुमार को लेकर के कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार का वोट ट्रांसफर नहीं हो रहा है।
हम्म
तीसरा सबसे महत्वपूर्ण बात कि नीतीश कुमार को कहा जा रहा था तथाकथित रूप से कि वो कमजोर हो जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ भी नहीं।
हम्म हुआ नहीं,
तो अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उसमें एक और बात सामने आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी के कुछ ऐसे नेता हैं जिनके साथ नीतीश कुमार की नहीं पट रही है, जैसे इसमें नाम आ रहा था सम्राट चौधरी का।
नहीं पर हम्म
लेकिन ये सारी बातें, इन सारी बातों को अगर हम सिलसिलेवार ढंग से कहें तो पहले इन सभी लोगों को, जो सात विधायक, दो हैं कांग्रेस के और पांच हैं, सबसे पहला तो फैसला इन पर होगा।
हम्म पांच राजद के। हम्म
और अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी विधानमंडल का सत्र शुरू होता है तो हंगामे की भेंट चढ़ जाता है।
हम्म हम्म हम्म
अब उसी हंगामे के बीच किसी तरह से एन के प्रकार ना सरकार जो है अपना बिल पास कराती है, एजेंडा पास कराती है और ये परिस्थितियां चलती रहती है।
पास करती है। हम्म
लेकिन अगर मान लेते हैं कि जो वर्तमान परिस्थिति बनी है जिसमें तेजस्वी यादव भी कह रहे हैं कि भाई हमारे जो लोग हैं, हमारे विधायक हैं, अपने अपने क्षेत्रों में बेहतर काम नहीं किए, जिसके कारण हमें लोकसभा में हार का सामना करना पड़ा थोड़े थोड़े वोटों से।
हम्म हाँ, थोड़ा सा। हम्म
इसको लेकर के भी लोगों का कहना है कि रिप्लेसमेंट खोज रहे हैं तेजस्वी यादव, तो निश्चित रूप से रिप्लेसमेंट कहाँ से खोजेंगे?
हम्म हम्म हम्म
कोई दूसरा फील्ड तो है नहीं, जो बाजार आपके पास उपलब्ध है उसी बाजार से ना सामान खरीदिएगा।
नहीं है, उसी से। हम्म
तो बाजार उपलब्ध है कि भारतीय जनता पार्टी, बाजार उपलब्ध है राष्ट्रीय जनता दल और छोटे छोटे और दल हैं।
हम्म जो दल है, हाँ।
तो तेजस्वी यादव ने उन बाजार में अपनी सेंधमारी शुरू कर दी है, जैसे बीमा भारती को लेकर के आए, उसके बाद अभय कुशवाहा को लेकर के आए, ऐसे कई नेता हैं जो लौट करके आए और उनको तेजस्वी यादव ने स्थान भी दिया है।
हम्म हाँ, हम्म वापस। हम्म
अब तेजस्वी यादव की नई स्ट्रेटजी में यही है कि जो नाराज चल रहे हैं या जो लोग समर्थक थे कि नीतीश कुमार एन डी ए में न जाकर के महागठबंधन के तरफ ही रहे हैं, वैसे नेताओं को तेजस्वी यादव अपने तरफ ला सकते हैं।
हम्म हम्म
और जैसे ही आप देखिएगा कि पाँच छः महीने चुनाव के बचेंगे तो ये गेम हो सकता है।
हम्म बस
लेकिन अभी जो एक सप्ताह का ये जो सत्र है, इस सत्र में भी कहा यह जा रहा है कि परिस्थितियां जिस तरह की नजर आ रही हैं कि तेजस्वी यादव एग्रेशन जो है वो दिखा सकते हैं और ऐसी स्थिति में परिस्थितियां को बदल सकती हैं।
सत्र चलेगा, दिखा सकते हैं कुर्सी। हम्म
नीतीश और लालू के डिमांड, इसके अलावे बहुत सारा ऐसा बात है कि नीतीश कुमार और लालू प्रसाद के डिमांड को लेकर के केंद्र सरकार में उधेड़बुन चल रहा है।
हम्म
एक तरफ लालू भी कह रहे हैं कि भाई हम तो बहुत पहले से मांग रहे हैं विशेष राज्य का दर्जा, नीतीश कुमार कह रहे हैं कि हमने तो इसके लिए बहुत कुछ किया है, पिछली सरकार से भी किया था और इस जो सरकार चल रही है Modi part two one two इसमें भी हमने डिमांड किया है।
हाँ। हम्म हम्म
लेकिन इन सारी चीज़ों को लेकर के भारतीय जनता पार्टी भी निश्चित रूप से अपनी स्ट्रेटजी बना रही होगी।
हम्म हम्म
ये देखना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। कल हम लोग चर्चा कर रहे थे पंचनामा में, तो उसमें हम लोगों ने एक चर्चा किया था कि नीतीश कुमार आने वाले जो विधानसभा चुनाव है उसको लेकर के भी सशंकित हैं।
हाँ।
कारण उसका है कि नीतीश कुमार के पास ऑप्शन अभी भी जीवित है, एक तेजस्वी यादव वाला ऑप्शन है और दूसरी तरफ उनके पास ऑप्शन है जो एन डी ए गठबंधन में है वो।
हम्म इस पे कल हमने चर्चा भी की, तेजस्वी के ऑफर को होल्ड पे रखे हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। अब ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार को वहां जाकर के फैसला करना है और वहां अपनी स्थिति स्पष्ट करानी है, जहां कहा तो ये जा रहा है एन डी ए गठबंधन से कि यही हमारे नेता होंगे, इन्हीं के नेतृत्व में हम चुनाव लड़ेंगे, लेकिन इन सबके बावजूद जब सीट शेयरिंग का समझौता होगा तो कितने सीटों पर मनाइएगा आप चिराग पासवान को, कितने सीटों पर मनाइएगा उपेंद्र कुशवाहा को, कितने सीटों पर मनाइएगा आप जीतन राम मांझी को, और भारतीय जनता पार्टी आपसे कितनी सीटें कम लड़ेगी, ये भी एक सवाल उठता है।
हम्म हाँ, चुनाव लड़ेंगे। हम्म जितन जीतन राम मांझी को, बिल्कुल। हम्म हम्म
अभी वर्तमान में लोकसभा की दृष्टि से अगर देखा जाए तो हमने एक आंकड़ा भी निकाला था जिसकी चर्चा भी हमने की थी कि बहत्तर सीटें आती हैं जो अब तक इन लोगों के पास है।
हम्म कितनी, हाँ, हम्म
अगर हम चालीस सीटों के आंकड़ों को देखें तो उसमें से दस सीटों को घटा दीजिए आप, तो जो बारह बारह सीटें हैं तो बारह छह बहत्तर, यानी बहत्तर सीटें नीतीश कुमार को और बहत्तर भाजपा को मिलती दिखाई दे रही है।
देखें तो हम्म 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 हम्म
बाकी जो साठ सीटें बच रही हैं उसका हम अलग से हिसाब किताब करेंगे।
हम्म अलग हम्म
तीस सीटें निश्चित रूप से छः पाँच तीस तीस सीटें उनको जा रही हैं चिराग पासवान को।
हम्म हम्म इस पर हमने चर्चा भी की।
इससे कम में तो मानने का सवाल ही नहीं है, लेकिन वो साठ सीट अभी भी रखा हुआ है होल्ड पे कि उस सीट का क्या होगा।
नहीं है, नहीं। हाँ, क्या होगा?
जीतन राम मांझी, उनके बेटा को यहाँ एम एल सी बनाया गया है, उसके अलावा वो खुद लोकसभा जीत करके आए हैं, तो निश्चित रूप से छह सीट तो उनका वास्तविक बनता है।
हाँ, संतोष सुमन है उनका, हाँ,
लेकिन पिछली बार उनके पास कोई लोकसभा का सदस्यता नहीं था, तब भी नौ सीट दस सीट पर चुनाव लड़े थे।
और इस बार तो है।
तो इस बार ऑलरेडी है तो उसमें एड ऑन कर दीजिए, कम से कम पंद्रह सीट तो मांगेंगे ही मांगेंगे वो, तो वो पंद्रह सीटें भी आप जोड़ लीजिए।
हम्म पंद्रह सीट तो मानेंगे जो, हाँ।
तो ये सब जोड़ घटाव करके कहीं ना कहीं जो साठ सीट है, उपेंद्र कुशवाहा की बात कर लीजिए, वो भी अगर राज्यसभा जा रहे हैं तो राज्यसभा के जा रहे हैं तो उनके पास भी एक उनको अवसर चाहिए ना, पंद्रह सीटें तो उनको भी चाहिए।
हम्म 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 बिल्कुल नहीं, क्यों
जीतन राम मांझी से एक सीट भी कम वो नहीं लेंगे, तो अगर पंद्रह उनको देते हैं तो पंद्रह इनको देना देना पड़ेगा, तो पंद्रह दूनी तीस सीट तो यही हो जाता है।
को, हाँ, यही हो जाता है।
और इन सारी परिस्थितियों को देख करके तीस सीट में साठ सीट जो एक्स्ट्रा बचा हुआ था, उस साठ सीट में से तीस सीट तो यही दोनों चला गया, बाकी बचता है तीस सीट।
हाँ, तो चला गया, चला गया तीस सीट।
तो तीस सीट में मान लेते हैं कि दस दस सीट अगर तीनों बांट लेते हैं तब भी बहुमत के करीब कोई भी दल नहीं पहुंच रहा है।
हम्म नहीं पहुंच पाएगा। हम्म
किसी के पास इतनी सीटें नहीं है कि एक सौ बाईस का आंकड़ा पूरा कर सके, यानी बिना गठबंधन के सरकार नहीं बनेगी।
हम्म के बना सके, हम्म नहीं बनेगी,
ऐसी स्थिति में महागठबंधन के पास यह ऑप्शन है, तेजस्वी यादव के पास यह ऑप्शन है कि अधिक से अधिक लोगों को टिकट देंगे।
टिकट देंगे वो
तो टिकट जब कम लोगों को मिलेगा पिछली बार नीतीश कुमार एक सौ बाईस सीट पे चुनाव लड़े थे, इस बार वो सौ सीट से नीचे चुनाव लड़ेंगे, तो बाईस लोग तो उसमें कम होंगे।
हम्म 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 कम घट गए, हाँ।
तो निश्चित रूप से वो बाईस लोग अपने लिए स्पेस खोजेंगे और स्पेस देने के लिए तैयार हैं तेजस्वी यादव।
हम्म तेजस्वी यादव खुला ऑफर दे रहे हैं।
तो इन सारी परिस्थितियों को लेकर के नीतीश कुमार को सत्ता से बेदखल करने का एक फॉर्मूला जो है वो तेजस्वी यादव के पास है।
यादव
जब सीट शेयरिंग का समझौता होगा तो ये होगा, और अक्सर होता आया है।
हम्म ये आप बात करते हैं, हाँ होता है।
बिल्कुल। अब ऐसी स्थिति में एक तो ये हो गया, दूसरा ये कि क्या भारतीय जनता पार्टी इतना आसानी से नीतीश कुमार की दासता स्वीकार कर लेगी, उनको अपना राजा मान लेगी?
हम्म
लोकतांत्रिक प्रक्रिया है, यहाँ जनता वोट करती है। ठीक है, हम गठबंधन में चलते हैं, हम चीज़ों को देखते हैं, कहीं समझौता के तहत हम पीछे एक डेग हटते हैं, आगे हटते हैं, लेकिन जो परिस्थितियां बन रही है उसमें नीतीश कुमार और लालू प्रसाद के डिमांड को क्यों ना अपना कर ले।
हम्म हम्म बिल्कुल।
सम्राट चौधरी दिल्ली गए, निर्मला सीतारमन से बात किया उन्होंने, खबर आज ही आज ही आपने किया है।
हम्म हाँ, आज मैंने ये खबर की। हम्म
वहां जाकर के उन्होंने वही बात रखी है जो bihar की मूल आवश्यकता है, यानी bihar को विशेष पैकेज जो नहीं हो सकता उसकी चर्चा उन्होंने नहीं की कि विशेष राज्य का दर्जा दीजिए।
पैकेज नहीं की है पैकेज।
उन्होंने कहा कि bihar को अधिक चाहिए,
अशोक चौधरी ने ही बोला कि अगर दर्जा नहीं तो पैकेज ही दे दीजिए।
पैकेज चाहिए। तो ये सारे लोग उसकी बात कर रहे हैं, लेकिन bihar के भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष होने के नाते, जो कि एन डी ए गठबंधन के बड़े दल के रूप में हैं, उसके नेता हैं, सरकार में सेकंड नंबर उनका आता है, उसके नाते भी, और इस राज्य के वित्त मंत्री होने के नाते भी उनका काम है कि वो इसको करे, और उन्होंने इसको बड़ी सलीके से किया भी, सभी लोगों ने बातचीत किया, लेकिन फाइनली उन्होंने एक आंकड़ा बता दिया है कि ये आंकड़ा हमें चाहिए और ये ये हमारे सेक्टर हैं जहां हम पिछड़ रहे हैं, ग्रोथ चाहिए।
हम्म उप मुख्यमंत्री, हम्म हम्म सेकंड, हम्म बिल्कुल, हम्म तभी कि वहां पे हम्म चाहिए, ग्रोथ चाहिए अभी यहाँ पे, बिल्कुल।
तो उसको लेकर के जो बात उन्होंने रखी है, तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी सोच रही है कि वो जो नीतीश कुमार और लालू प्रसाद का आइडियोलॉजी था या डिमांड था, उसे अपना बना करके bihar के लोगों को दे, जिससे कि उसके पास एक ब्राउनिंग पॉइंट हो जाए कि आने वाले चुनाव में वो इस बात को रख।
हम्म रखें।
इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी का मूल वोटर तो उसके पास है, आर एस एस का वोटर है, हिंदुत्व वाला वोटर है, धर्म के नाम पर वोटर है, और भी बहुत सारी चीजों को लेकर जाति के नाम।
हम्म हम्म वोटर है जाति के नाम पे, हाँ।
अब जातीय समीकरण को साधने का भी काम भारतीय जनता पार्टी कर रही है, यानी कि लालू प्रसाद और नीतीश कुमार दोनों में सेंधमारी कर रही है, ये भी एक फैक्टर बनता है।
हम्म कर रही है। हम्म हम्म
इसके साथ साथ चुनाव की जो परिस्थितियां बनेंगी उन परिस्थितियों को लेकर के भी भारतीय जनता पार्टी अपने आप को अब तक लचीला रुख रखी है।
हम्म
चाहे वो आप दो हज़ार बीस का चुनाव देख लीजिए, दो हज़ार उन्नीस का चुनाव देख लीजिए, उससे पहले आप दो हज़ार चौदह का भी चुनाव देख लीजिए, कई लोगों को अपने साथ रखा, कई लोगों को सीट दिया, जीत हार अलग बात है।
सही, हाँ। हम्म हम्म हाँ, सीट दिया,
इसके अलावे दो हज़ार उन्नीस में भी, चौबीस में भी उन्होंने इस तरह की बातें की, अपनी जीती हुई सीटें छोड़ करके समझौते के तहत नीतीश कुमार को दिया वहां से चुनाव लड़ने के लिए।
बातें की। हम्म
अब इन सारी परिस्थितियों को लेकर के देखना दिलचस्प होगा कि RJD और कांग्रेस के बागी कहाँ जाते हैं। अगर वो वापसी करते हैं तो निश्चित रूप से नीतीश कुमार के लिए एक बड़ा थ्रेट होगा और एक संदेश जाएगा bihar के वोटरों में कि वहाँ बहुत कुछ नहीं है।
हम्म वोटरों में नहीं है।
तो खुद बाबा से सुना आपने इस मुद्दे पे पूरी बातचीत। अब बाईस जुलाई से जो है विधानसभा मानसून सत्र चालू होने जा रहा है। वहीं तेईस तारीख को जो है निर्मला सीतारमन बजट भी पेश करने वाली है। क्या कुछ इसमें bihar को मिलता है और क्या कुछ तमाम खबरें लगातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं। ऐसी खबरों के लिए बने रहिए bharatlive के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। Paytm number note कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।